तो गाइस आज का कुछ दीन ऐसा है अभी मैं जा रहा हूँ एक जंगल में जो कि हमारे पास ही काफी घेरा जंगल है तो उसके अंदर जा रहे हैं सब्सक्राइब करें तो है गाइस कैसे हो आप लोग स्वागत आपका हमारे एक न्यू व्लोग में तो गाइस काफी दिन हो जो कि थे आर्फेस के वीडियो नहीं बनाई बोई सोबर वीडियो बनाई थी तो गाइस आज का कुछ दीन ऐसा है अभी मैं जा रहा हूं एक जंगल में जो कि हमारे पास ही काफी घेरा जंगल तो उसके अंदर जा रहे है दूप काफी हो रखी है तो चलो चलते हैं और अभी मैंने यहां से ब्लोग स्टार्ट किया है तो चलो आई जब देखो कितना सब्सक्राइब कोई बिल्कुल सुनसान है कोई आज पास नहीं है चलो मै अब भाई सब एड़ी पीड़ी एड़ी ओ भाई यह देखो गाई इस पता नहीं किस चीज़ के एड़ी है और भाई पूरी एड़ी पीड़ी यह डिर लग रहा है यार मुझे लगता को जंगली जानबर में इसका शिकार किया होगा वैसे भाई यार आप भी ऐसे गलती मत करना वैसे मैं तो यहां पर कुछ पूछ पाच के तब ही आया हूं कि जंगल जानबर कोई रहता है यहां नहीं रहता वैसे नहीं आना चाहिए गाई सीरिसली वह बाई आप मेरे चेहरे पर गर्मी तो देख सकते हो एक तो डर्की गर्मी एंड एक गर्मी बहुत और रखी ह हवा तो आती नहीं है मतलकि पूरा बहुत गहना है इसलिए हवा तो अंदर आती नहीं है एंड मुझे लगता है मुझे शूज पेर के आने थे यह देखू मैं सैंडल पेर के आगया कांटें चूप रहे हैं गाईस चलो कोई बात नहीं गाईस एडवेंचर महीं मजा है आय जंगल के अंदर से रास्ता जाता देख लो एंड इसक्यू पर जानबर देखो बाई कितने बड़े बड़े बेड़े रखें ऐसे लगता को तेंदवा तूंदवा बेठा है बाई सीरिसली मुझे तो लगता नहीं यहां पर कोई तेंदवा होगा आई जार ठक चुका हूं मतलकि पूरा भूटल काया हूं एक लाइक कर दो मेनत के लिए होगा है एक लाइक करते हैं कई करें पाई जंगल के इनदर आं मतलकि मैं अभी आया हूना तब से मैं देखो यह दिलिए को यह यह रही इस पूरी जंगल में घड़ी जंगला कोई पता नहीं है जंगल का यह हिस्सा देखो कित्का घहना है भाई इसके अंदर तो लाइट भी नहीं आ रही है तो आपको दिखाता हूं यह देखो भाई पेड कैसे आपस में जुड़ रखें और बहुत गना जंगल है यार सिर्सली जिन मुझे मालगता है हमें यहां से जाना चाहिए क्योंकि बाई इसी जगहां यहना तेहंदों के होती है भाई मैंने वीडियो में देखी हुई आसे जिए शिकार करने के लिए तो मुझे लगता है अभी देखो गाइस कितना घणा जंगल है पड़ रखे पर चोट चोटे चोटे पेड़ भी नहीं है पूरे पता नहीं है अग्या आप यह वाइज अभी मुझे यह कीडा खा गया यह देखो और भाई इतना मतलब किसने खून इतना निकाला आए ना मैं आपको बता नहीं सकता यार काट लिया मतलब कि अंदर गल गया था यह वाला कीड़ा भाई बहुत खतरनाक है गाईज सीरिसली आपको कभी काटा है तो कोमेंट बॉक्स में जुरू बताना जंगल में तो ऐसा होता रहता गाईज एंड भाई सांप सूप का भी डर लगता है गाईज इतनी सारी हड़ी एक जंगाई पड़ी है ऐसा लगता है किसने शिकार किया है बड़ी जानवर का ओ भाई साहब कितने बड़े-बड़े हड़ी यार चलो भाई मुझे डर लग रहा है यार मुझे इसा लगता है कि आज हमारी भी हड़ी यहीं गिरने वाली है मैंने मम्मी से पर्मेशन तो ली थी लेकिन गाईजर थक चुके हैं बहुत ज़्यादा और गर्मी भी लग रखे मुझे लगता है इसके बाहर जाना चाहिए क्योंकि भाई पानी की दिक्कत है तो जाकर पानी भी पिएंगे और वरना तो यहां पर मर जाएंगे सीरिसली तो चलो गाईज जल्दी से बाहर चलते हैं ज बाहर मुझे पसीना पूचकर वीडियो बनाने पड़ रही है क्योंकि मैं पूरे भीग जा रहा हूं यह देखो गले की उपर किसना पसीना है सीरिसली और यह इतना गणा इसके अंदर पून यहां हवा नहीं आती तो इसलिए गर्मी लग रख किम आप देखो भाई कितना गना है तुम बताओ या डर नहीं लगेगा इस मज़ा तो आता है लेकिन मज़े के साथ डर भी लगता है यहार खुद की शैप्टी भी देखनी चाहिए न हमें आपक चीज दिखा तो वह देखो काई सामने लील लगा है वह भाई कितनी सारी है यहार आप थोड़ी ठंडी लगती है और फिलीज आप लाइक कर देना कुछ सपोर्ट करो और चलो बाहर चलते हैं अभी पहुँचे पानी के पास अब हमर चुके त्यार वहां पर जाकर दो पहले तो बहुत होते हैं ठंडे पानी ही झाल झाल झाल